तो हमें पता लगाना है कि 46 जमा 43 कितने हुए। मैं इसे फिर से लिख दूं और मैं इसे इस तरह लिखूंगा, 46 जमा 43। अब हम क्या करते हैं, हम इकाई के स्थान से शुरू करते हैं। हमारे पास छह इकाइयां हैं तथा तीन इकाइयां और हैं, और छः और तीन मिलकर नौ होते हैं। छः और तीन मिलकर नौ होते हैं, यानी हमारे पास नौ इकाइयां हैं। अब दहाई की ओर चलें। इसके बारे में दो तरह से सोचा जा सकता है। आप इसे चार और चार बराबर आठ कह सकते हैं, लेकिन चार दहाई के स्थान पर है, इसलिए असल में तो ये हुआ चालीस जमा चालीस बराबर अस्सी। इस प्रश्न को हम इस तरह भी हल कर सकते हैं। पहले हमें संख्या को फैलाकर लिखना पड़ेगा। चालीस जमा छः, ये हमने पहले भी देखा है, ये हुआ छियालीस, और तैंतालीस हुआ चालीस जमा तीन, चालीस जमा तीन। तो अब जब हम इन्हें जोड़ते हैं, छः और तीन को जमा करते हैं, छः और तीन को जमा करते हैं तो मिलता है नौ, और चालीस में चालीस जोड़ते हैं तो मिलता है अस्सी। तो अस्सी जमा नौ हुआ नवासी। ये पूरा अभ्यास मैंने ये समझाने के लिए किया है कि चार जब दहाई के स्थान पर होता है तो वो असल में चालीस होता है। चार दहाई के स्थान पर चालीस दर्शाता है और आठ के यहाँ दहाई के स्थान पर होने का मतलब है कि वो असल में अस्सी है।